next chapter जो हमें start करना है chapter हमारा है clubbing of income का आपके scanner में दिया हुए chapter number 12 chapter number 12 पर आपका दिया हुए clubbing of income and एक chapter आपका दिया हुए 22 set of and carry forward of losses set of के chapter में finance act 17 में एक change आया है और clubbing के chapter में कोई भी change नहीं है तो सेट आफ के चेप्टर में जो चेंज आपका आया है वो एक्जाम के लिए मोस्ट इंपूरेंट है चेंज किसमें आया है आपको शायद पता होगा हाउस प्रपरटी के लोस ना किसी भी हैड की किसी भी इंकम से खतम हो सकते थे अब वहाँ पर इंदोने एक लिमिट लगा सेख्टर स्टा चर्ट करवाने जा रहा हूँ वो सेटम अफ का नहीं है अब अगर मैं शर्क लबब बेन और देहान से आपके चेप्टर का नाम है क्लब्बिंग ओफ इंकम आपके एक्जाम में एक या आधा को कुमल एक दो कुच्चन आपके यहां से बनेंगी ठीकर ये और एक्जाम में कोच्चन रहर नहीं बन रहा वड़ धूसरे टम्टkes को कुंटंस seventeen Спस क्लबिंग का चैप्टर सेक्षेन नमबर 60 से लेकर 65 तक आपके जितने भी सेक्षेन होंगे ना वह सारे क्लबिंग ओफ इंकम क्योंगे अच्छा अगर मैं यह बात कह रहा हूँ इसका logic क्या था रिजल्सुना ध्यान से अगर मैं इस चप्टर के लुटि की की बात करता हूं होता क्यों अशूस्ता के लोग इस टेक्स planning करते थे उस साघी के सारी planning को रोखने के लिए गल्र मेट ने Hé कि और अब मिस्टर एक्षक्ड के पास ऐसे मानलो एक मिस्टर 10 assessment परमंत मैं आप इससे यह नों साक्राइद किया मालों से किसिये से उसको इचाने घंता है ऑगा उसके चाहत्में कितने हैं अग्याइगी करना पड़ेगा क्यूंकि जोस्विक्म करना पड़ेगा क्यूंकि सोच के देखोक अगर यह दो 40 मैं करूँ तो मेरे हाथ में इंकम कितने हैं कि 4,898 तो मेरे हाथ में क्या हो जाएगी taxable अगर मैं ये इंकम उसको divert कर दूंगा तो उसकी 10,500 लिमित है मेरी भी 10,500 लिमित है दोनों की limit यूज तो दोनों को tax यहां पर नहीं बनेगा इस क्याना है कि लोगों ने प्लैनिंग क्या कि लोगों ने अपनी इंकम को ना दूसरे को डाइवर्ट करना स्टार्ट कर दिया अब जब लोगों ने अपनी इंकम को दूसरे को डाइवर्ट करना स्टार्ट किया इस डाइवर्जन को रोकने के लिए गोर्मेंट ने क्या किय कि अगर कोई पर अपनी इंकम दूसरों को डाइवर्ट करेगा टेक्स प्लैनिंग के लिए तो गॉर्मेंट क्या कि वो सारी की सारी इंकम होगी ना वो आपकी इंकम में दुबारा एड़ बैक हो जाएगी अब यहां पर बहुत सारे लोगों ने प्लैनिंग क्या की फर आपनी वाइफ को ट्रांसफर कर दी महिंदर बच्चों को ट्रांसस्वर की मदग ट्रांससवर की इध। भी इंधी सारी किस अरिग ओर अब ब्लोक खर दी ए इंधीं आप गर्व मेंंटे बात करना चारे कि अगर अपने प्लै निग करने के लिए कोई भी आपने इंकम ट्रांसफर कियोगी ना तो वो सारी के सारी इंकम जो होगी वो आपकी इंकम में एड़ बैक हो जाएगी अब यहाँ पर सेक्शन 60 से लेकर 65 तक आपके जो भी प्रोविजन होंगे ना वो सारे के सारे किसके होंगे क्लबिंग क्योंगे अब इस ट्रेप्टर का सबसे पहला सेक्शन जो है ना वो सेक्शन नमबर 60 है वो यह बात कहता है कि अगर किसी परसन ने दूसरे परसन को ना अपनी इंकम ट्रांसफर की है अगर किसी परसन ने दूसरे परसन को अपनी इंकम ट्रांसफर की है विदाउट ट्रांसफरिंग द करहabeth कर दिया नहीं तो Epic के आपके पास है बढ़ उसाइसेट से आने वाली इंकम आपने ट्रांसफर कर दीया फोल गी मिद्श के Labyrinth कवर नहीं दोनों ही केस में आप में कलब होगी इट मिस कहना है कि अगर एक्जाम में कुछ बनगा कि आपने कि अगर मिस्टर एननों किटीट चलता है अगले लुकाशन में क्या बोल रहा हूं फर एक्जामपल माल लों मिस्टर एन ने ना मिस्टर बी को ऐसे ट्रांस्फर करती है अच्छा अगर M. इच्छ वी को asset transfer किया ना, तो उस case में section 60 तो applicable होगा नी. lanz just क्यों होगा, section 60 क्या बोल रहा है कि अगर आपने income transfer की है तब मैं लगूंगा अगर आपने asset specification में I przeci transfer की है तब मैं लगूगा, अगर आपने asset ही transfer को दिए उस case में applicable नहीं। epoxy ब्ट सेक्षशन सिक्ष्टी में लिखा दागी अगर आपने इंकम ट्रांसफर की नापूस जे वाולत किया पड़िन ये सेट्सिवट इंसार्टीऑ कि कि अगर कोई person अपनी asset की transfer भी करेगा बट वो transfer revocable होगी तो भी clubbing transfer के अंदर होगी अगर मैंने income transfer की है वो तो clubbing है अगर आपने asset भी transfer की बट वो transfer revocable होगी तो आने वाली income भी transfer में club होगी transferi की income में club नहीं होगी अच्छा आप में एक बात बताना अगर मालो Mr. A जो है न Mr. B को asset transfer कर रहा है और transfer की time पर मालो agreement में क्या लिखा कि जब तक Mr. B की life है ये asset भी Mr. B की है आने वाली income भी Mr. B की है अब सोच के देखो अगर मैंने asset भी transfer कर दी है income भी transfer कर दी पूरी life के लिए तो क्या ये transfer revoke के बाल है इन रिवोक के बाल है अब सोच के बताना क्या आने वाली income मुझे में club उन्चे बी में section number 62 ये बात कहता है section number 62 ये बात कहता है जैसे ही Mr. B expire होगा उसके बाद clubbing किसमें हो जाएगी Mr. A में clubbing हो जाएगी अब बच्चा ये बात कहता है sir मैंने का हाँ sir ऐसा भी तो हो सकता है मानलों Mr. B से पहले Mr. A की death हो जाए yes या no yes possible है तो अगर Mr. B से पहले Mr. A की death होगी फिर Mr. B की death होगी तो clubbing तो होगी Mr. A के legal hair में होगी it means कहना क्या चा रहा हूं भाया clubbing तो हर case में होगी अगर A जिन्दा है तो A में clubbing कर दो अगर A जिन्दा नहीं है तो A के legal hair जो होगे फिर उसमें clubbing होगी that is section 62 अब सोच के दिना दो कोशन आपके एक्जाम में बनेंगे दो case निकल कर आ रहे हैं या तो मैंने income transfer की है या अगर मैंने income transfer की है चाए वो अगर मैंनेста के बात और होगी उसकी death के बाद इन दर जैसे ही death होगी फिर हूँ तो मेरे legal hair में clubbing होगी है हमारा section number 62 बात बोलता है तो exam में अगर question income का बनेगा तो आप income वाले case में हर case में clubbing करोगे अगर question asset का बनेगा तो प्लीज ध्याना कि asset वो revokeable है अच्छा अच्छा सुनना ध्यान से अब exam Mr. B की life है ना यह सारी की सारी asset Mr. B की है और 20 साल तक आने वाली income भी Mr. B की है बट 20 साल के बाद ना इस asset से जो भी income आएगी वो मेरी हो जाएगी अब मैं कहना यह चाहरा हूँ कि या यह income जो है वो A में club होगी या नहीं होगी yes या no अगर होगी तो कब से club होगी इस मेरा कोश्चन जारे कि अगर एने बीको एसेट दिया पुरी लाइफ के लिए बट एग्रिमेंट में कहा लिखा कि 20 साल तक इंकम उसकी है 20 साल के बाद इंकम मेरी है तो अगर पूछू मैं आप से कि अगर मालो यहां से जो भी स्टार्ट मिश्टर भी कवायेगा तो क्या वहereye में अगा इंकम मिश्टर एमए कलब होगी औरShaday क्लब होगी तो और U इंकम भी उसकी फिर वह एक्षान रोचे बनेगा इमिस गॉष्मेंट ये बात कहना चाहिए बहुज़ा अगर ट्रांस्फर्फर वह एक्षान रोचेवल होगा फिर तो क्लब इंग इसमें और वो ट्रांस्फर्र इर्य वो केवल है फिरcles मुआ पर टर्व रीवो केवल होगा भूसार तो स्टार्टिंग सींगम आप में क्लब होगी और इर्य Wäh की वा雁 a प्लक्व मतलब क्या अगर है पूरी लाइफ के、 एसे ब detect की और income भी उसकी फिर वो इर्यों के बल बने अदर्वास वो इर्यों के बल नहीं बनेगी तो वास्वन में आ रही है तो एक्जाम में सरा ऐसे कंफ्यूज करेगा 20 साल या 10 साल बोलकर तो अगर वो लाइफ टेम वर्यूस करेगा तो तब इर्यों के माला आएंगे अगर वो गया नहीं अब तीन के यहां पर निकल करा रहे हैं अगर मैंने इंकम ट्रांसफर की है तो तो डिवह बोल दो वो लो ऊंसर के निकल कराएगा चाये वह हो रिवो के किब भिलोなん स्टार्टिंग से ट्रांस्फर में कम और ऐसे ट्रांसफर की एंप यानिह अर न् सेक्षट की आशचिन वर कि आचा अच्छा आप द्यान से अब अगर मैं यहाँ पर सिंपल सी बात करता हूँ ना क्लबिंग का लोग आपका बहुत पुराना बना हुए बहुत पुराने का मतलब है कि जब आपका income tax act बनाना उसके कुछ टाइम के बाद गौर्मेंट ने क्या कि क्लबिंग का लोग बना दिया सब्सक्राइब विद्दर हैंनतों आज हमाना कंट्रॉल हमारी वाईफ पर है फंस्वाइफ सैनथ हैं u पार हम अपना उडरांटा करते हैं हमारी हाऊववफ है आप eaten अब उसकी सएवाभ्या पुराण टाइम ता कि भ Alrightyya हस्बैन की चलती थी अब सक कमाओगे आपका husband में कमाएगा तो कहीं ना कहीं अंडरस्टेंडिंग बहुत मलग उसने कर ज्यादा बहुत आप भी कोई मेरा भी अर्णिंग है इदमिस कहना क्या चारो आज सब कर निंग है तो वो टाइम खतम की जो मैं बोलों को तुम्हें मानना पड़ेगा तो जब लो म इंकम कमाएगी और husband में क्लब हो जाएगी इदमिस आज की बात नहीं कर रहा बट उस टेम लो में करें क्या सोचा कि अगर husband ने wife को asset transfer की और wife ने उससे income कमाई तो सारी income किसमे कलब होगी husband में ऐसे अगर को income minor कमाएगा तो minor की इंकम भी कहा कलब होगी उसके parents में और ऐसे अगर father-in-law ने income sons wife को दियोगी तो किसे में कलब होगी father-in-law में कलब होगी तो कहना क्या चारा हूँ कि इन तीन case में इन तीन case में अगर आपने asset transfer की तो ये लोग जो income कमाएगी किसमे क्लबिंग होगी उनके जिन में transfer होगा उसमें कलबिंग होगी अब सुना ध्यान से एक्जाम में दिक्कत क्या आती है अब अगर मैं सबसे पहले section की बात करता हूँ ना जो आपका wife sons wife और minor वाला है जो wife वाला case है वो आपका section नंबर 6414 में cover होता है उसके बाद संस्वाई वाला case है वो section नंबर 6416 में cover होगा और minor वाला case जो है वो section नंबर 641a में cover होगा इन तिनों को प्लिस ज्यान समना सर एक्जाम में 101 कोशन यहां से बनता है अब अगर मैं 6414 की बात करता हूँ ना वो यह बात कहता है अगर husband ने wife को income transfer की है अगर husband ने wife को इंकम नी अगर husband ने wife को asset transfer की है और वो asset other than house property है मला house property वाले case में section applicable नहीं होगा ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ जब मैं house property के chapter पर आऊंगा ना वहां पर एक section 27 है that is deemed owner वह यह बात कहता है अगर husband wife को house property transfer करेगा ना तो husband ही ओनर माना जाएगा और जब husband ही ओनर मनेगा तो income पर tax कोन पे करेगा husband तो government करिए भाया जब वह पाइंट वहां कवर उचुगा यहां पर अगर कोशन एक्जाम में घर का आ रहा है तो 27 लगेगा अगर घर को छोड़कर और कोई asset बनेगी 6414 में cover हो जाएगी अब सुना ध्यान से कहना क्या चाह रहा हूं husband ने wife को house property दी तो 27 में है मैं यह मान रहा हूं कि house property नहीं है अब अगर husband ने wife को asset transfer की है उस asset से wife जो भी income कमाईगी किसमें कलब हो जाएगी husband में कलब होगी बट government यह बात करें कि husband में सिरफ clubbing तब ही होगी अगर relationship must be exist at the time of transfer and actual of income बला जब आपने asset transfer की वह आपकी wife थी जब उसमें income कमाई तो भी आपकी wife है अब सोच के देना सर अगर for example माल लो मैंने अपनी wife को ना asset transfer की उसके बाद हम तोनों का divorce हो गया अब अगर हम तोनों का divorce हो गया divorce होने के बाद उसने income कमानी start की अब अगर वो income मुझ में कलब होगी मेरे पर हाट सी पहना जब मेरी wife इने रिंकम प्र टेक्स इसे को asset transfer कर रहा हूं उसके बाद शादी हो जाती है उसके बाद वो income कमारी है क्या वो income मुझ में कलब होगी यह सिया नो नो गॉर्मेंट ने क्या का है relationship आपका exist नहीं करता था आप सोचके देना सब्सक्राइब की बात करो देखो लोग मेकर ना लोग मेकर सोचका है प्रेक्टिकल लोग मेकर के मन में emotions नहीं होते आप सुरके देना अगर मालनों for example practical सोचो अगर एक पांसो लाख रभी के और आपनी एसले गुर्मेंट को टांसवर कर दी आप अगर 500 लाख रेकि आपने को टांसफर कर दी तो उसके बाद गुश्त गुब करने के बाद आपको क्या लगत है कि पांसो लाख र्भी के ऐसे ट्रांसफर करने के बाद कि दोनों की साधी हो brand क्यों कि अंसे नहीं हो गयर नहीं होगी बहुत रेता और हैसा और सुर दो अगर गोर्मेंच यह बात आध के दे कि क्लब इंग हुगी उसके अंदर होगी बढ़ śEt्ण के अंदर पहली तो clubbing भी उसमें नहीं करेंगे, जिसके पास asset होगी, clubbing फिर वहाँ पर होगी, अच्छा आप सुना ध्यान से, मानलो husband ने na wife को asset transfer की है, husband ने wife को asset transfer की, अब government ने क्या बोला, wife इस asset से जो भी income कमाएगी, वो किस में club हो जाएगी husband में, आप सुना examiner का सबसे favorite question क्या है, जो यहा wife को asset transfer की, और जब यह asset transfer की ना, उसने agreement बनाया, उस agreement में क्या लिखा कि जब तक मेरी wife की life है, यह asset भी उसकी आने वाल income भी उसकी, अब उसकी wife इस asset से जो भी income कमाएगी, क्या वो income husband में club होगी, या नहीं होगी, उसका question यह था, द्वारा question repeat कर रहा हूँ, husband ने wife को asset transfer की है, agreement में क्या लिखा है, कि जब तक wife की life है, यह asset भी उसकी है, और आने वाली income भी उसकी है, उसकी life तक, तो जो भी income उसकी wife कमारी है, क्या वो income husband में clubbing होगी या नहीं होगी, और अगर होगी, तो कब से होगी, अच्छा क्या कभी भी clubbing नहीं होगी, clubbing कब होगी, उसकी death के बाद, क्याना क्या चाहिए, कि death तक किस में club होगी, wife में, उसके बाद husband में, लो यह बात कहते हैं नहीं, आपको मैंने पहले भी कहा था, sir, low लिखने वाले ने, जिस्टेम low बनाया, उसने क्या सोचा, एक induce, उसकी wife पर control है, it means government यह बात कहना चाहिए, जो आपने section 62 irrevocable transfer का पड़ा, वो आपका हर case में applicable होगा, बट minor, wife और sons इन तीनों में applicable नहीं होगा, it means अगर आपने wife को पुरी life के लिए भी transfer की है, तो clubbing आपकी starting से होगी, death के बाद नहीं होगी, तो द्यानकना जो आपने section 62 पड़ा है, that is journal section, और यह आपका specific section, always overruled journal section, तो आपके exam में जब भी question मनेगा wife का, sons wife का, minor का, अगर इन तीनों case में irrevocable transfer भी होगा, तो भी clubbing आपकी starting से होगी, death के बाद clubbing नहीं होगी, मासवन में आ रही है, तो इस case में अगर मैं यह बात कह रहा हूँ, आप पुरी life तक ते रही है, तो government के वह रही है, चाहिए आप पुरी life को देदो, फिर भी clubbing आप first, जैसे इसमें करोगे, उसमें clubbing आप नहीं करोगे, क्यों, हमने क्या माना है, इसका control आप पर है, इसमें आप उसे control करोगे, चाहिए control आपका हो या ना हो, इसमें income कमाने के time, आपका, इसमें कहना के चाहिए कि government ने transfer कि आप उसके wife थे, उसने income कमाने आप उसकी wife थे, अगर दोनो time relation है, बात खतम, चाहिए वो revocable हो, चाहिए वो irrevocable हो, दोनों ही case में clubbing कहाँ पर होगी, husband में clubbing होगी, अच्छा सुना ध्यान से, मालो husband ने न, wife को asset दी है, और wife उसे income कमारी है, एक अलाख रबे की, अच्छा अगर wife एक अलाख रबे की income कमाएगी, एक अलाख रबे किसमें clubbing हो जाएगा, husband में, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, wife ने क्या किया, इस एक अलाख रबे किसमें bank में FD करा दी, उस FD से उस दस जार रबे का interest आ रहे है, क्या ये interest husband में clubbing होगी है नहीं होगा, yes या no, no, government कहती है, accretion of income husband में clubbing नहीं होता, it means अगर husband ने wife को asset transfer की है, तो asset से आने वाली income husband में clubbing होगी, income से income कमाना, वो husband में clubbing नहीं होगी, तो आपके exam में confirm question बनेगा, मैं आपको द्वारा बोल रहा हूँ, asset से आने वाली income club होगी, income से income जो आएगी, वो income wife वाले case में clubbing नहीं होगी, अगर आपने मेरे word को ध्यान सुनाओ न सर, मैंने क्या कहा है, accretion of income wife में club नहीं होगी, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, minor में club हो जाएगी, minor में सारी income club होती है, चाहे वो accretion of income में क्यों नहीं हो, अगर यहाँ पर wife में minor लिखता ना, तो minor में यह income भी club होती, बट government ने क्या वोला है, कि यह minor वाला case अलग है, बट wife वाला case अलग है, इस wife वाले case में क्या है, आपने asset दी, asset से income आई, club कर दो, उस income से income आई, वो wife में add होगी, husband में add नहीं होगी, बट अगर यही case minor का होता, को minor के case में total club होती, क्योंकि minor tax pay करने के लाइबल नहीं होता, तो minor में सारी income club होती है, बट wife और sons wife वाले case में, asset से आने वाली income club होगी, accretion वाली income उनके case में club नहीं होती, तो यह सारी के सारी बात कहां लिखी है, section number 6414 के नतर लिखी हुई है, अच्छा, आप सुना ध्यान स और दूसर सुनो भ्यान से, अब exam में कोशन का ओर लेवल थोड़ा कैसे कोशन बन सकते हैं, उन्होंने बोला, husband का एक business है, जहां सुना please, छोड़े छोड़े questions है बस, husband का एक business है, और उसने अपना business start किया, for example, first for 2016 को, उसने capital लगाई, तीन लाख, तीन लाख रबे capital लगाई तीन लाख रबे capital लगाई थी, उसका एक लाख रबे माल लो, यहां पर अब कम हो गया, मलब लोस इसके आए, एक लाख रबे लोस आ गया, अब उसकी balance capital बज़ी गया है, दो लाख रबे, दो लाख रबे, इसकी wife को इसके बबर तरस आ गया, अपने husband पर, कि भईया, मेरे husband को बिजनस में लोस हो गया, उसने ग Springs का चिंता मत करो कि मैं तुम्हे पास लाख रबे gift कर रहू है, wife ने क्या किया, husband को ना, पास लाख रबे gift कर दी है, husband ने क्या किया, ये पास लाख रबे उने बिजनस में लगा दिये, अच्छा husband पहले कितने थे इसकी पास, दो लाख रुपे और कितने आगे पांस लाख उसने 7 लाख रुपे लगा दिये बिसनस में सब इस साथ लाख रुपे के लगाने के बादना इसके हज़बेंड ने इंकम कमाई मानलो 2 लाख रुपे हैं अगले साल अब गॉर्मेंट ने बोला वाईफ के केस में कितनी इंकम क्लब करोगी बस ये बतातो हूं एक बार दुबारा बोल रहा हूं हस्बेंड ने बिजनस टाट किया तीन लाखर उसके पास थे पहले साल में लाखर पर लोस आ गया दो लाख कैपिटल बची अगले साल में ओपनिंग कैपने दो लाखर पर आ गई उसकी वाइफ को तर अच्छा, आप उन्हें सोच के पताना और क्या ये 2 लाखर पर उपकिस या ऐएं या 7 लाख से आई आए अब सोच के पता दो अगर ये 2 लाख रुपे साथ लाग से कमाए हैं तो पांस लाग से कितने कमाई होंगे हैं कितना रहा है 1-4-2-8-5 तो इतनी इंकम जोगी वाइफ में क्लब होगी बागी सारी इंकम इसके हजबें में कलब होगी ऐसे निकलेगा तो wife ने it means क्या किए asset transfer की उस asset से आने वाल income किसमें कलब करोगे wife में कलब करोगे न 641 for husband to wife का नहीं है wife to husband कभी है it means 641 ये बात क्या जाए कि अगर एक individual ने अपनी spouse को asset transfer की तो section लग जाएगा अब individual spouse को मतलब क्या है husband to wife हो चाए wife to husband हो दोनों ही किसमें section लगेगा अब यहाँ पर क्या किये उसने wife husband को दी है तो वाइफ ने husband को पांस लाग वे gift किया तो पांस लाग वे गिफ्ट किया तो पांस लाग वे गिफ्ट का मतलब के दूसरे बात अगर क्लब करेंगा पूरे 200 कलब कर देगा और तीसरे ऐतो लाग करेंगा और प्रश्वा करेंगा और फेर लिजब करता है वहह हूं वी भी asset transfer करेगा other than house property wife उसे income कमाईगी husband में clubbing हो जाएगी चाहे वो transfer revocable हो, irrevocable हो, दोनों ही case में husband में clubbing होगी husband ने wife को asset दी, wife ने फिर आगे उस income से income कमाई, वो income husband में club नहीं होगी asset से आने वाल income बस club होगी, husband में ये सारी income सिरफ तब club होगी अगर asset देने के time पर income कमाने के time पर दोनों ने उसकी wife थी तभी clubbing नहीं होगी उसके बाद अगर husband ने wife का asset transfer की है, जो provision आप यहां लगा रहे हो, वही same आपके wife to husband वाले case में अगर कोशन husband to wife का बनेगा तो भी same low है, wife to husband का बनेगा तो भी same low अच्छा आपके एक्जाम में दिखाओ, अब एक्जाम दोने क्या कन फिलन डाल दी, उसने बोला husband ने wife को property sale की है और पांच लाख रुपे की sale की है, उसकी fair market value पांच लाख रुपे है, मलब पांच लाख की property, husband ने wife को पांच लाख की sale कर दी, wife उससे एक लाख रुपे income कमारी है, क्या वो income husband में clubbing करोगे, yes या no, no, क्योंकि सोच के देना सार, अगर मैंने पांच लाख की property, पांच लाख में देता, फिर clubbing होती, तो clubbing का लोग हर केस में applicable नहीं है, clubbing का लोग सरुप वहाँ applicable होगा, या तो transfer without consideration में है, या वो inadequate में है, adequate वाले case में clubbing नहीं लगेगा, आँ तोड़ा खुद माइन लगाओ, अगर यह mail book 500 पे की है, और मैंने 500 पे क्याप को देदी, फिर तो club clubbing ही नहीं, 500 की दी, मैंने 500 की देदी, अगर 500 मेंने gift कर दी, फिर clubbing है, या 500 की मैंने 100 पे क्या आपको देदी, तो सोर पे की दी, कहीं ना यहाँ पर black money है, तो clubbing का लोगेगा, तो clubbing always कहा लगेगा, या तो transfer without में है, या वो transfer inadequate मे, adequate वाले case में clubbing का लो applicable, ठीक है, तो यह सा सेम बात आपकी संस्वाइफ आले case में है, बर सिर्फ वहाँ पर फरक क्या आ रहे है, यहां husband to wife है, वहाँ पर क्या आएगा, father-in-law to son's wife यह बात आएगी बस, तो सारी बाते सेम आएगी, वही relationship exist करना चाहिए, वही accretion of income club नहीं होगी, वही सेम बाते सारी applicable होगी, बस एक case कुछ होगा divorce वाला, क्योंकि divorce किसमें होता है, husband और wife में, father-in-law, son's wife, क्या दोनों में divorce, क्या वो case आएगा नहीं आएगा, नहीं आएगा यह बात यहां, तो प्रोब्लम क्या है, क्योंकि करे बाते सेम हैं, तो वहाँ पर divorce वाला case सिर्फ कहाँ पर आएगा, husband और wife, son's wife वाल relationship वाला point पक्का आएगा, क्योंकि relationship वाला point वाला point वहाँ पर नहीं है, तो सारे point सेम लगेंगे, accept divorce वाला point, ठीक है, तो एक बाद चेक करो, book में आओ, जो आउगा clubbing का chapter दिया हुए है, page number, 263, देखो जी, सबसे पहले देखो section number 60, read करो, income from asset transfer, without transfer of assets, shall be club in the hands of, थोड़ा दो नोटिंग करो उसके उपर, दाने करो, income from asset transfer, दाने करो, income, उसके पर लिख लो, revocable और revocable, दोनों ही, चाहिए वो revocable हो, चाहिए वो irrevocable हो, दोने case में section 60 में clubbing होगी, section 60 में जहां income world लिख है, लिख लेना, revocable, irrevocable, बोट, आगे देखो section 61, income from, arising from the asset transfer, shall be club in the hands of transfer, ये कब होगा, अगर वो revocable है, आगे देखो irrevocable, asset transfer to any person and transfer, derive no benefit from such asset income during the lifetime, income arising from asset, shall be taxable in the hands of transfer, free, मैं मेरे अंदर clubbing होगी, उसमें clubbing होगी, जब तक उसकी death नहीं होगी, फिर death के बाद किसमें clubbing हो जाएगी, transfer, आगे देखो, exception, income shall be club in the hands of transfer, as and when power to revoke arise, आप बैकरी में लिख सकते हैं, after death, मलगो कहरें कि transfer में तब से clubbing होगी, जब वापीस नहीं की power आएगी, वापीस नहीं की power कब होगी, उसकी death हो जाएगी, उसकी बाद कहरें, actual revocation is not relevant, मलगो, actual में एसेट वापीस कब की, वो matter नहीं करता, जैसे death होगी ना, उस दिन से clubbing होना start हो जाएगी, ची कहरें, उसकी बाद देखो, section number 6414, यह लिखा होए आपका spouse वाला, यहां से बढ़ना, when any asset is gifted by individual to his or her spouse, any income from such asset shall be deemed to be income वादा transfer, this section shall apply all except, except house property, आगे देखो, exception कहां clubbing नहीं होगी, if relationship of husband और wife does not exist, either at the time of transfer or equal of income, दोनों में से अगर एक भी time exist नहीं करेगा ना, फिर clubbing नहीं होगी, it means clubbing कब होगी फिर? it means clubbing कब होगी, अगर दोनों time exist करेगा, आगे देखो, transfer is under agreement to live apart, it means divorce वाले case में, एक बात मुने ताना, जब husband wife का divorce होता है, तो high court कुछ asset distribute करता है, तो husband को asset जो मिलेंगी, wife को मिलेंगी, तो wife अपनी asset से इंकम कमाईगी, वो husband में clubbing नहीं क्यों, क्योंकि वो किस case में मिली है, divorce वाले case में मिली है, तो divorce वाले case में किसी की भी case में clubbing यहां पर नहीं होगी, अब जो case आपने यहां पढ़ा है न, वही same case 6416 में, son's wife और father-in-law देखों, वही same case दिया हुए, देखो एक बार परलो फटावर से कहा लिख है, asset transfer by individual to son's wife without adequate consideration income from such asset shall be club, in the hands of transferer, the relationship must be exist at the time, that is at the time of transfer and at the time of equal of income, वही same बाद ध्यान लिखी है, ठीक है रही, इदर सुना आप ध्यान से, इदर देखो, आप मुने एक बात बताना, section number, लो जी, section number, 60, 61, 62, 64, 14, यह हमारे हो चुके है, 61 में क्या लिखा था, sorry 60 में क्या लिखा था, transfer of income without transferring of asset, किस में clubbing करोगे, transfer, चाहे वो revocable हो, चाहे वो irrevocable, 61 में क्या लिखा है, revocable transfer of asset, किस में club होगी, transfer में, 62 में क्या है, irrevocable, क्या transfer में club होगी है, transferring में, कब तक, उसकी death, उसके बाद transfer में, उसके बाद 64, 14, यह किस किस कहा है, husband to wife, या wife to husband, अगर husband to wife है, तो clubbing कहा पर होगी, husband, बट कब होगी clubbing, अगर relationship, must be exist at the time of transfer and equal of income, अच्छा, हर asset cover होगी है, house property cover नहीं होगी, house property cover, उसके बाद अगर मालने, मैंने asset transfer के, उसने income क्माई, उस income से फिर income क्माई, क्या वो income husband में club होगी, yes या no, no, अच्छा, अगर मैंने transfer क्या irrevocable, अगर मैंने transfer irrevocable किया है, तो क्या तो भी husband में clubbing होगी नहीं होगी, yes या no, yes, इट मिन चाहिए वो transfer, revocable हो या वो irrevocable हो, दोने ही case में काम पर clubbing होगी, husband में clubbing होगी, अब सुना ध्यान से, मान लो, एक individual है, ध्यान समझना, इस individual का ना, एक concern में substantial interest है, substantial interest का मतलब क्या है, इस individual की, इस company में, मलब company में, 20% or more voting power है, इसकी उस company में चलती है, और इस concern से, इसकी spouse को, या तो salary मिल रही है, या कोई fees मिल रही है, या any other form of remuneration मिल रही है, तो government ये बात करे है, कि ये सारा सम जो होगा ना, हम इस individual में कलब कर देंगे, इड्मीज एक individual का, एक concern में substantial interest है, उस concern में, उसकी spouse जोब कर रही है, और वहाँ से उसको salary, fees, commission या any other sum मिल रहा है, तो सारा का सारा कांग कलब कर देंगे, इड्मीज बात कह रही है, कि ये सम इस individual में कलब नहीं होगा, कब, अगर उसकी spouse के पास कोई skill है, कोई talent है, कोई experience है, कोई degree है, उस case में clubbing नहीं होगी, अच्छा, आप सुना ध्यान से मेरा question क्या आ रहा है, let's check an example, माननों individual काना, इसमें 30% की voting power है, और इस company से उसकी wife को salary मिल रही है, माननों 10 लाग कर भी, तो 10 लाग कर भी clubbing कहा करोगे, husband में clubbing कर दोगे, बट अगर में बात कर दे, wife CS है, और CS में न, 10 लाग में 8 लाग जस्टिफाई करते हैं CS को, बाकी 2 लाग ऐसे ही मिल रही है, तो क्या करोगे, 8 लाग की clubbing करोगे, 2 लाग की clubbing कर दोगे, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, अब मैं ये बात कहना चाहरा हूँ, for example, मालना exam में question आ गया, एक company में na husband का interest तो है, wife का भी है, husband का भी है, wife का भी है, और अगर दोनों का interest है, फिर clubbing किसमें करोगे, तो government कहती है, जिसकी other income जादा होगी, फिर clubbing उसमें करोगे, अब सर्थ अगर आपने मेरी बातों को ध्यान सुना है न, मैंने एक word यूज किया, other income जिसकी जादा होगी, अब ये other income का मतलब क्या है, उस होना ध्यान से, मान लो, husband, company और wife, husband का इस company में, voting power है, 12%, wife का इस company में, voting power है, 11%, husband को salary मिल रिया है, इस company से 10,00, wife को salary मिल रिया है, इस company से मान लो, 12,00, इन दोनों के लावा, husband की other income है, 4,00, wife की other income है, 3,00, एक्जाम ने बोल दिया, कि इन दोनों की total income, इन दो आफ्र क्लबिंग लोग क्या होगी, कोशन आपके सामने है, कोशन आपके सामने है, क्लबिंग के लोग, क्लबिंग के प्रफिशन लगाने के बाद, आप दोनों की total income क्या निकल कराएगी, कोशन आपके सामने है, बताओ जी, husband का 12% है, wife का 11, husband को 10,00, लगा सेल नहीं मिल रही है, wife को मिल रही है 12,00, husband का other income 4,00, उसकी 3,00,00, रुपे है, तो दोनों की total income क्या होगी, after clubbing low, आपको कोशन ये बताना है, हाँ जी बताओ, ये husband रख रहा हूँ, ये wife रख रहा हूँ, दोनों की क्या income निकल कराएगी, बताओ नहीं फटाबट, husband की wife की कितनी आएगी, 15,00, husband की, बताओ ना फटाफट से, husband की कितनी आएगी, 26,00, उसकी 3,00, husband की, पहले बताओ 15,00, किसने बोला wife की, husband की बताओ, 26,00, चलो बताओ अगले का अंसर, हनी अगले बताओ जी अफटावट, 17,00, और 15,00, 17,00, और 12,00, और बताओ, question बिल्कुल सिंपल आपके सामने रखा हुए, exam में question आ जुका है कही बार ये वाला, answer क्या देकर आओगे exam में, अगर question आ गया है वाला, 26,00, और 3,00, और बताओ जी, चलो, जो ये कह रहे हैं, 17,00, और 15,00, 17,00, और 15,00, 17,00, वाले, है कोई, चलो, 17,00, कई बच्चे हैं, 26,00, और बाकी ये कह रहे हैं, अच्छा, आपने बाता ना, क्या इस question में, सब चंचर इंटरस्ट है या नहीं है, क्या इस question में, husband का इस company में, इंटरस्ट है या नहीं है, yes या no, yes है, इन्वी इस government ये बात कहना चारिए, कि भईया husband का जो आँप interest, calculate करोगे ना, तो husband के time पर, उसके related party का भी count करोगे आप, अब wife related party है या नहीं है, yes या no, yes है, तो 12 प्लस 11, कितना हो गया, 23 इसका हो गया, 23 ही इसका हो गया, अब दोनों का बन गया, सोचके गए ना सर्द्यान से, 23 याँ पर है, अगर wife husband की relative है, तो husband की वाइफ का होगा, या नहीं होगा, अगर wife husband की relative है, तो क्या husband wife का बनेगा नहीं बनेगा, yes या no, yes बनेगा न, तो 12 प्लस 11 कितना होगा, 23 और 11 प्लस 12 कितना होगा, 23 इसका होगा, अब अगर दोनों का होगा, जिसकी other income जाधा होगी, अगर इंट्रस्ट काउंट करोगे, तो मेरे इंट्रस्ट में, मेरे relative का इंट्रस्ट भी इंट्रस्ट करोगे, अच्छा आप relative में कोन को न आएगा, और कोन को नहीं आएगा, एक बाद चेक करना book में, एक बाद चेक करो, आपको मेरे खाल से दिया होगा यहां पर, नहीं दिया हुआ, ऐसा करो, रिलेटिड में लिखो कौन को न आएगा, पेस नमबर, 263 पर आऊ, पेस नमबर, 263, वहाल लिखो रिलेटिड पाइटे में कौन को न आएगा, एक बाद वहां पर देखना, पेस नमबर 263 पर एक नोट दिया हुआ है, नोट में देखो क्या लिखा है, इन केस बोथ हैव सब्सेंशल इंटरेस्ट, रेमुनेरेशन विल बी कलव, इन दा हैंड्स उफ इंडिविज्वल, फूस इंकम, अच्छा एक पाइंट लिखा है, एक्स्क्लूडिंग सच रेमुनेरेशन इस ग्रेटरेस्ट का मतलब क्या है? क्या जो मैं जब अदर इंकम निकालूंगा, क्या अदर इंकम में ये सेलरी भी एड़ करूँगा, ये नहीं करूँगा, नहीं करूँगा, वही बात कहना चाहने, इन दा इसको छोड़कर, जो आपकी अदर इंकम, जिसकी जादा होगी ना फिर क्लविंग आपकी वहाँ पर होगी, तो बासवर में आ रही है, अब related party में कौन को ना आएगा, और कौन को नहीं आएगा, एक बढ़ आपको लिखवाने जा रहा हूँ, related party में लिखो, individual, मलब वो तो खुद आएगा या आएगा, उसकी spouse, हाँ जी, spouse के related party में आएगी नहीं आएगी, उसकी wife, उसकी relative है यह नहीं है, नहीं है, लिखो यहाँ पर, related party में कौन कौन कवर होगा, कौन कौन कवर नहीं होगा, लिखो, relative means husband, relative means husband, wife, brother, sister, or any linear ascendant or descendant of the individual, husband, wife, relative, brother, sister, or any linear ascendant or descendant of individual, अज़ गात उने उताना, husband, wife, क्या relative है यह नहीं है, yes या no, अच्छा, मेरा भाई मेरा लेटी वह नहीं है, मेरा भाई, yes या no, उसका भाई, अच्छा, उसका भाई मेरा क्या लगा, उसका भाई मेरा क्या लगा, साला लगा नहीं लगा, मला उसका भाई मेरा साला है नहीं है, उसकी बहन मेरी क्या लगी, गाली किसे दिरे पहलते हों, उसका भाई मेरा क्या लगा? कई बच्चे तो शर्मा कर बोल रहे हैं बोलना और आम से बोलो कोई दिक्कत नी है क्या लगा? साला और बेहन क्या लगी? साली यह तो ज्यादा जोर से बोला आप है इदर देखो ध्यान से हम अब सोच के बताना सालाव साली क्या मेरे र्लेटिटिटिट्पारटिस में नहीं नहीं नहींगे द्यान रखना ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं other source में साला साली भी रिलेटी होते हैं तो रिलेटी में क्या आएगा और क्या नहींगा बहुत बड़ा matter है एक्जाम में जब भी कोशन बनेगा आप confuse हो रहा होगे कि रिलेटी में क्या था मेरा for example मैं मेरी वाइफ रिलेटीट पाटी है मेरा भाई मेरी बहन मेरे रिलेटीव है अच्छा मेरे फादर या नो मेरे ग्रेंट फादर या नो आएंगे नहीं आएंगे लिखा ना असेंडेंट अपदा लाइन अपदा मेरे ऊपर फादर ग्रेंट फादर मेरे रिलेटीव यह नहीं है उसके बच्छे गोट गष माज़ा है यह नहीं होगे यह तो एक हूँगे ना बच्चा गय रही नहीं नहीं एक बाट प्र यह ऐसा हो सकता है अगर द JAM अब सोन सथे किया उसके बच्चे यहां पर आ रहे नहीं आ रहे तो अब लेसे के बच्चें यहां पर आभण यहां पर अख़या NFL ऐसे अब सबस्कित पहले की बच्चे यहां पर अदोर्शी वञे Coburni खोरणी कि यहीं किये अच्छा stepchild यहां पर आयेगा अगर हम दोनों ने कोई बच्चा अडोप्ट किया है वो यहां पर आएगा नहीं आएगा यास स्टेप चाइल क्या होता अच्छा जो सट्व गणा भी होता है दूसरी वाइफ जो है उसका बक्चा आएगा न्याएगा वह भी यहां पर आएगा सब्वाइफ तो ऐना मालब पहले वाइफ नहीं है दूसरी वाइफ का जो मलब बच्चा होगा अच्छा एक बात में तना यहाँ पर अब मैंने कहा है डैवोर्सी जो वाइफ होगी अब दो केस यहाँ पर आ रहे हैं एक बात में तना vibes यहाँ बंदे फेंजां हगी वाइफ यह च्छा दंग का सब्सक्राइप मेरे का से जो कि बात मेरी जाने का मिरे भुछ है और कि पासित को पर भास ब्सकर नहीं है इसका वह तो द्सकतरay अधर कि मेरतिव में पर दोनों के सेमा घिला होंगे वह लेटिट पार्टी में यहां पर आएंगे अब यहां पर मुद्दा यहार है step child और repeat child कि वह यहां पर cover होंगे नहीं होंगे अब अगर मैं low की बात करता हूं ना तो low में लिखा हुए simple सी बात की descendant मला child आपके डिटी पार्टी में आएंगे अब child में कौन से होंगे और कौन से नहीं होंगे वह गोर्में ने कहीं डिफाइन नहीं किया बट मेरा question आप से आ रहे है है let's get an example अगर मैं बात कर रहा हूं कि adopted चाहिए अगर अडॉप्टीड की बात कर रहा हूं तो अगर मालो मेरी और मेरी वाइफ ने कोई बचा खुआ है तो क्यों वह यहां पर आएगा नियाएगा ये स्याओ नो येस अद्याइब चाहिए अज़िए अस्टेब चैल्ट कि स्टैप चैल्ड क्या होता है मैं तो यह बता हूं कि दूसमलग डाइवोर्सी वाली वाइव का बच्चा ना तै डाइवोर्सी एक्जामपल मानलो डाइवोर्स हुआ था दूसरी जादी हो रही है उसका बच्चा यहां पर आएगा नहीं आएगा और सब्सक्राइब भी अभी अप वतार थोड़ी दिर पहले इदा सुन ध्यां से अब इधर सुनोव सुनो ध्यां से पहले आर्गूम refuse आना चाहिए आना चाहिए और देखो ज्यां से सुन अवह द्यां नहीं है कि step child cover होगा यह नहीं होगा it means by chance अगर exam में question बन गया कि step child यहां पर cover करोगे या नहीं cover करोगे तो आप कौन सा लिख कहना पड़ेगा yes as per this judgment अगर question अगर question नहीं बना फिर तो बात ही करता होगी बट अगर by chance question बना कि step child को आप related party में cover करोगे या नहीं cover करोगे तो एक high court की judgment यह बात करें कि वह यहां पर cover होगा बड़ इसको छोड़कर और किस यह कोड़ कि ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं क्यों क्यों कि देखो सर इसकी judgment जो है ना वह सिर्फ कहां पर applicable होगी आपकी हर्याना में पंजाब में applicable होगी दिल्ली में applicable नहीं होगी क्यों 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 कि यहां का high court की जो कुछ नहीं कह रहा अगर exam में कुशन बना तो अगर exam में कुशन बना तो वहां पर अंसर क्या आएगा yes as per this judgment अब हमारे पर objective है तो अब्यक्ति में हम यह लिखकर आएगे ने इस पर this judgment तो always क्या आएगा yes और अगर exam में कुशन नहीं बना चाहां अगर exam में कुशन बना अडोप्रीड का फी तो yes यह आएगा अगर अगर कुशन स्टैप का बना तो अंसर क्या हमारा आएगा yes वह इस जज्जमेंट के बेस पर हमारा आएगा अब सुना ध्यान से ज़र अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं अब सुना एक्जाम दर कॉशन बनाता कैसे हैं यह देखो यहां पर माल लो यह है husband यह है company ITC और यह है उसकी wife अपनी ध्यान समगना husband का भाई wife का भाई husband की sister wife के father और यह है child ठीक है निए दोनों का सेमी है husband का ना इस company में 10% की voting power है उसके बच्चे की इस company में 4% की voting power है husband के भाई की इस company में 3% की voting power है ठीक है निए husband की sister की इस company में 1% की है wife की इस company में voting power जो है मानलो 2% की है wife के भाई की इस company में मानलो यहां पर निकल कर आ रही है let's say 4% wife के फादर की इस company में voting power निकल कर आ रही है मानलो 1% यह company यहां पर salary पे कर रही है husband को इस दस लाक यही company वाईफ को भी salary पे कर रही है और लेट से पे कर रही है मानलो आठ लाक आठ लाक यहां पर कर रही है और दस लाक यहां पर कर रही है husband की इस salary को छोड़कर अधर income है मानलो 4 लाक wife की इस salary को छोड़कर अधर income है मानलो 6 लाक examiner पूछ रहा है इन दोनों की total income बता दो after clubbing low बता हो जी रिष्टे नाते आपके सामने लिखे हुए है क्या क्या sharing है आपको मैंने बता दिया हां जी husband की कितनी है 4 लाक और wife की 24 लाक इसके लावा किसी का अंसर जी इसके लावा किसी का अंसर किसी का अंसर किसी का भी नहीं है कि अंसर आ रहे हैं यह अंसर किस किस का प्लीज एंडिस करो कि अंसर रहे हैं अ कुछ तो आ रहा होगा है नहीं समझ आ रहा है चलो और बता हो जी एक बार दुबारा से चार और 24 वाले अच्छा एक बात बताओ आओ आपको मेरी बाते सब्सक्राइब से जो यह कह रहे हैं चार लाग और 24 लाग प्लीज एंडिस करो चार और 24 वाले एक चीक है वह लाश में बच्चा बैठे है है हाँ जी चार और 24 चलो जिन्होंने चार चोविस आंसर दिया है आंसर आया है कैसे दुबारा बताना पहले तो हस्बंड का इंटरस्ट कितना बन रहा है कैसे दस चार चोदा तीन सत्रा एक अठारा और दो बीस और एक इक्कीस और चार ना क्या यह अज़िए कि सोच कर दाना क्या यह ए जो लेटट पारिटी में जो होगा न होगा येश चतना मन रहा है दो और एक साथ और दस सतर Understand ौर चार इक्किस तो 20 इसका और एक्कीस उसका ऐसा हो गया अच्छा दोनों का इंटरस्ट है था और दोनों हो योवहर्मेंट जाद है किसकी जाद है वाइफ की कितनी आपर छेला तो क्या होगा यह 10 लाग जो 10 लाग सैलरी किसमें कलब हो जाएगी वाइफ में तो दस और अठारा और चेल चोबिस चोबीस लाग यह बन गया और तो चार लाग उसके यहां पर ही आगए अंसर यह निकल कराएगा यह हमारा सक्षन 6412 है तो प्लीज इसमें कोई भी डाउट आपके मन में आ रहा है आप पूछ सकते हों कोई डाउट तो नहीं है एक्जाम में कोशन इस त्रीके से बनेंगी तो एक्जाम में जब भी कोशन ब पर माल लो हजबेंड आई टी सी लिमिटेड एक कंपनी है है वाइफ हजबेंड का इस कंपनी में इंट्रस्ट आ रहा है लेट से चार परसेंट हजबेंड का भाई हजबेंड के फादर वाइफ के फादर वाइफ का भाई बच्चे इसका इस कंपनी में है तीन परसेंट इसका यहाँ पर है चार परसेंट इनका यहाँ पर है तीन परसेंट इसका यहाँ पर है छे परसेंट इनका यहाँ पर है मालो छे परसेंट इसका यहाँ पर है दो परसेंट इसको सैलरी मिल रही है 10 लाग इसको सैलरी मिल रही है 12 लाग अधर इंकम इसकी है 3 लाग अधर इंकम इसकी है 1 लाग दोनों की टोटल इंकम निकाल दो बता ओरी हस्बेंड वाइफ दोनों की क्या क्या इंकम है 25 लाग और 1 लाग चलो 13 किसे कह रहे हूँ आपका लाग और आपका लाग और बताओ जी 3 लाग और 30 लाग इसमें अंसर आप क्या लगा गए क्यों लास्ट कोश में सही चल रहे थी आप 3 और 23 तीन अंसर आगे नहीं मेरे पास चलो रहे जो ये कह रहे हैं 25 लाग और 1 लाग प्लीस एंड इस करो 25 और 1 वाले एक दो तीन चार पांच काफी बच्चे हैं 13 और 13 तीन और 23 यहां पर भी काफी है 25 और 1 लाग पक्का चलो एक बार दुबारा से जो ये कह रहे हैं 25 लाग और 1 लाग प्लीस एंड इस 25 और 1 कैसे हस्बन का इंटरस्ट कितने पहलते बताओ 4 परसेंट 4 3 7 4 11 11 और 3 आयेगा नहीं आयेगा 11 और 6 कितना आगया 17 परसेंट आगया अच्छा हाँ तो 19 हो गया 19 हो गया ना वाइफर आओ वाइफर कितना आगया 2 और 6 8 6 14 और 3 17 और 4 21 वाइफ का बन गया 21 दोनों कहीं है वाइफ कहीं सिरफ वाइफ कहीं तो कलभी किस में होगी वाइफ में तो चेक कर लो 12 और उसकी सेलरी कितनी है दस बाइस और अधर इंकम कितनी है एक ये तेईस और ये तीन लाक ही आएगा इंट्रस्ट वाइफ कहीं सिरफ यहां पर क्लबिंग सारी वाइफ में होगी इडमीज अगर दोनों का इंट्रस्ट होगा फिर अधर इंकम किसकी ज्यादा है फिर क्लबिंग वहाँ पर होगी कि अगर इंट्रस्ट वाइफ का है तो क्लबिंग में सिरफ किस में होगी वाइफ में क्लबिंग होगी कि बास़वर्ण में आ रिये ना इड्मीर ध्यानां ग्राइव यहां पर वाइफ का बन रहे है 21, वाइफ का कितना बन रहे है तो यहां पर इसका इंटरस्ट है बस और इसका इंटरस्ट है तो अधर इंकम हरूं आपित्ट इसम्र्ढखी की जातो हमें वो लेना ही नहीं है क्हुंकि क्लबिंग सिरु वाइफ से होगी क्यों इंटर्स इरफ वाइफ का है कि हानगी सिरुपरंटी होता फिर diff करते अब फिर दोनों का था फिर अधरण कम किसी का जाधे है हस्बेंड की फिर हस्बेंड को विकल्मिंग करते फिर आंसर आता आपका 25 और वन यह नला एक बच्चे 13 और 13 वल तो बिल्कुल ही है गलत कि बास्तों में आ रहे हैं आपको मेरी यह मारा सेक्शन है 6412 किसमें कि 20 परसेंट और मोर बताया तो मैंने सब्सक्राइब बनता है अगर आपकी वोटिंग बावर 20 परसेंट है उससे ज्यादा है अगर एक्जाट 20 परसेंट भी होगी तो भी वह इंटरस्ट बनेगा यहां पर चीक है अब इसमें कोई डाउट तो नहीं है आगे बढ़ सकता हू पका पका चलो जी अब इतर सुना ध्यान से सेक्ष्टन नंबर 60 हमारा हो गया 61 कर लिया 62 हो गया 6414 हो गया 6416 हो गया and 6412 हमारा हो गया अब जो मेरा अगला सेक्ष्टन है यह देट इस 641 a minor child माइनर में क्या होगा अच्छा आप मने बस आंसर देते रहे ना माइनर की इंकम क इसमें कलब होती है कि माइनर कि इसमें करोती है पेरेंट्स में कौन से परेंट्स फादर या मदर है जिसकी इंकम ज्यादा हो अगर दोनों का डैवोर्स हो गया तो तो जो minor child को maintain करेगा अच्छा minor की लो यह बात करते है minor की सारी income club होती है दो केस को छोड़कर पहला case अगर minor child handicap है तो clubbing नहीं होगी अगर minor अपनी skill से income कमाएगा तो club नहीं होगी आपने अगर देखाऊ आपके पीछए मुवी आई थी मजरंगी बाइजान उसमें चोटी सी वो लड़की उसने काफी अच्छी एक्टिंग की थी मुन्नी अब सुना ध्यान से उसको मान लो कई मामा अच्छी नलायक यह सारे डायलोग क्या देखो मुवी का तो एक-एक डायलोग यहाद है अभी पूछ लूँगा ना कि क्लास के स्टाटिंग में जमने वो किया था ट्रांसर पाइसिंग उसमें सेक्शन क्या था वो सारा भूल गए हो गया है हां इतर देखो ध्यान से मा यहां पर government기 बात कहना है कि ख्याँ माईदर जितनी भी इंकम क्या ऐगा सारी इंकम क्लभ होगी किसमे father या mother इसकी इंकम ज्यादा होगी अगर दोने काई डिवर्स होगा जो मेंटेन करें उसमें कलबिंग होगी अचा यहां पर मैंने कहाँ अगर माइनर चाल हैंडीकेप है तो ख्लबिंग नहीं होगी अगर वो स्किल का पैसा कवाए तो भी कलबिंग नहीं होगी अब मेरे कोशन्स आपकी आंसर हैं कि आप अपनी बाध आना मानलो माइन को ना फॉर एक्जाम्पल यूसे मानलो उसकी ग्रैंडफदर रहें प्ली जान सुनार से ग्रेंड फादर ने क्या किया अपनी एक प्रोपिय conservatives ना अपनी विल में अपनी विल में माइनर के नाम पर इस दो कि उसे पर यह अपनी विल में माइनर की हींक है nा क्योंकि प्रपपर्टी माइनर में छी थीrhism उक्या होगी होगी, माइनर में फादर, मदर में पादर में, इंकम मानवा मालों जादा है फादर, में कि उस्में कर अँग्ड करो है आड कि तो क्यों लों ये बातकिर कि माइनर की जितनी इंगम है ना वो सारी इंकम क्लब होंगी दो इंकम कलोड़ कार्ट एक हेंडीकेब और एक स्किल वाले ना अरो और सुना ध्यान से कि मानर ने अपनी सील से अपनी स्किल से 10 लाख रूपे कमये अच्छल अपने स्क्षिन 10 लाग प्रेक्षाए परिंट्स में क्लब होंगे यह सिया नो नहीं क्लब होंगे छिए इस दस लाग करभे से बैंक में एफ़ डी करवा दी वहां से आ रहे हैं एक लाख लाखर पिंट्रस्ट क्या क्या ये एक लाखर पर क्लब होगा नहीं होगा yes या no yes ये क्लब होगा कि इट मीज़ सोच करें को मैंने क्या कए कि स्किल्स से आने वाला पैसा क्लब नहीं होगा उसको इन्वेट करके फिर इंकम कुमाओगे वह इंकम क्लब हो जाएगी सर प्लीज अपना माइन थोड़ा खोल के समझना मैं कहना क्या चाह रहा हूँ कि माइनर के हाथ में सारी की इंकम क्लब होंगी दो इंकम को छोड कर झा एक या तो हैंटिक अब और स्कील से स्ट क्याना सिर्फ वही पैसा म Nous first क्यूं होगी वह इंकम होगी हैज मैं विसट प्लीजिशन ऑफ इंकम मैं अगलबिमें अब द्हान अब सता ध्यां से जब गोवर्मेंट ये बात कहती है कि माइनर की इंकम जिस पेरेंट्स में कलब होगी नहीं उसको बेनिफिट देंगे कितना पंदरा सो रपे पर चाहिए बहुत बड़ी एक्जम्शन है अब तीन बच्चे है जी एक मालनो फादर के लेक्स के एक्जम्पल यहां पर तीन माइनर बच्चे हैं एक इन तीनों की इंकम है मालनो इसकी बारा सो है इसकी दो होजार पे है जो इसको इंकम आ रही है इसको इंकम आ रही है अठारा सो उन्हों ने पूछ लिया आप फादर में कितनी क्लबिंग करोगे अब आप मुले पताओ पहले पताओ पंदरा सो परचाईल एक्जम्ट है एक्जम्ट आप कैसे दोगे इनको एड करके पैंताली सो माइनस कर दोगे आप इसे यहां वरंद्रास है हर्दशे की पंदरास हों हर यहां पर बारास है पूरी लिमIT घंटोगी यहां पर कितना आएगा फंतरास तोacción дол और चेक करना इनको एड मैंने कर दिया ये 3,000 और 200 कितना आएगा पांच जार उसमें 45 समय करोगे कितना आएगा 500 जब किया कितना रहा है 800 आप ये गलती कर रहा होगे अगर 500 कोई बच्चा कम है तो कम ही एक्सम्शन मिलेगी पंदर सो पूरी नहीं मिलेगी इसको गोर्मेंट ये नहीं का एग्रीगेट गोर्मेंट के लिए 15 सो रपे पर जाइड और सुनना ध्यान से पेरेंट्स के मान लो पांच बच्चे याँ पर है फॉर एक्जामपल चाइल्ड वन चाइल्ड टू चाइल्ड त्री चाइल्ड फॉर और चाइल्ड फाइव इन में से मान लो ये बच्चा हैंडीकैप है और ये बच्चा अपनी स्किल से पैसा कमा रहा है इसकी इंकम आ रही है 6,000 4,000 5,000 बारां 100 और एक हजार उन्हीं नहीं भुझा कितनी होगी क्या ये इंकम क्लब होगी यह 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 correct नहीं होगी क्या यह इंकम यह नहींट नम यह उन्हें आ यहां पन्ध्राहो मैनिस कर देंगे यहां 500 200-1000 यहां 1000 पर खतम कितना आ गया यह कितना आ गया 4500 यह कितना आगया 3500 आगया आठ यहाए आएगा कि सरकोशन इस तरह के बनेंगा आपके एक्जाम में कि अब सुन्द्धान से अब सुन्द्धान से कि सेक्शन 27 जो आपका हाउस प्रोपर्टी का है न मैंने क्या बोला था कि आपका हर केस में चेप्टर लगए कलबिंग का बढ़ हाउस प्रोपर्टी को छोड़ कर क्यों वो 27 के अंदर है 27 में लिखा है माइनर डस नोट इंक्लूड माइनर मैरीड डोटर माइनर में माइनर मैरीड डोटर नहीं आती क्लबिंग कलो ये बात कहता है माइनर इंक्लूड माइनर मेरीड डोटर प्रैक्टिकल लाइफ में कॉंसेप्ट खतम हो चुक है और बाल विवा बन्द हो चुक है बेट मैंने कहा किलबिंग कलो बहुत पुराना बना वह है उस टाइम शादियां होती ती बाल वी हो जाते थे अब सुना ध्यान से का effect पता है क्या एक्जाम में कॉशन आता है एक्जाम में कॉशन है बचा गलती करता है अब जब मैंने कह दिया कि इस माइनर में माइनर में आपकी माइनर मैरी डोटर भी आएगा इसका मतलब कई इसका लोजिक समवन ध्यान से डबल टेज इसाण आपने बात पहना मानलो एक परस्टण है राम एक परसन है शाम इसका लड़का है माल लो एक माईनर राजू और इसके एक लड़की है माल लो सीमा ठीक है री? राजू की एज माल लो या राजू की एज माल लो है बाईस साल माईनर नहीं है मेजर हो चुक है सीमा की एज माल लो सोला साल शुट ही आठ नमंबर को क्या था नोटबंदी हो गए थी की थी ते ना उसकी बाड फिर क्या थे इन दूनों का दिल exchange हो गया Sharm को भापीस है नोट exchange नहीं हुए इसने बोला पापा कि नोप लए नहीं हुए को इसने वह ये सअनगी नहीं है अच्छा राजु व्लाद को यह बात कर दो कर दो सीमा से करूगा आजू कि लगात कहा लायां बात कर रहा आख वो प्लाम सटबी पार राजू को विच्षाथ September तो अभी पार पूरार को हुल आज। थो फिल राजू को कॉति गाफ न लो कि लाख वो सीवा नहीं आपनी सेमाना विशелिक नाधे हूट आधे कि अब तो हुआ क्या बले यह अपना अड़ गया उपको प्यार का प्यार के अद्मी है अब इसने कर दो одठी करूंगा तो सी पर करूंगा सी मढी वहां पर्सान के लिए अब इस राजू ने क्या किया अपनी एक ऐसे ट्रांसफर कर दी सीमा को अपनी जान सुनना हूं कि अच्छा राजू ने अगर ऐसे ट्रांसफर की सीमा को सीमा उसे इंकम क्मारी है अब अगर सीमा उसे income क्माएगी तो क्या 6414 में राजु के अंदर clubbing होगी या नहीं होगी husband to wife सर अगर husband ने wife को properly transfer की है तो क्या 6414 लगेगा नहीं लगेगा yes या no yes लगेगा it means clubbing किसमें होगी husband में और चेक करो सर इसकी income ना इसके father में भी club होगी minor include minor married daughter यह दिक्कत यहां परा रही है it means कहना क्या चाहरा हूं कि अगर husband अपनी wife को wife क्या है minor अगर husband wife को asset transfer करेगा wife income जो कुमाएगी वहाँ double tax की बात हो रही है क्योंकि 641464 वन यह बात कह रहे है कि minor में minor married daughter भी count की जाएगी लोग के अंदर एक लेक्यूना है लोग में कमी है बटे कमी अभी तक दूर नहीं हुई है जबकि practical पॉसिबल नहीं है इस प्रेक्टिकल में के सोब्सक्राइब नहीं है एक्जाम में कई बार आ चुक है तो अगर एक्जाम नर्य अच्छा ध्याना में यह निकरा हर के में double tax है सर अगर हस्बन एक डरांसफर के फिर दबलक से अगर मालो सीमा वैसी मुफ यह को Study वोग करने ये वह ट्रांस्फर बहुद बसेaders नीच फिर वहां पर डबलक्स की बात नहीं होगी तो बासवान में आ रही है तो जाला है तो यह हमारा है section नमबर 641A है ठीक है अभी इस टेप्र का लास्ट सेक्शन हमारा एक बचा हुआ है 642 इसका मतलब का सुन्द ध्यान से एक HEF है इस HEF के ना तीन मेंबर हैं मालो A, B, C आप सब जानते हो HEF के हाथ में टेक्स के रेट अलग होते हैं इंडिविजल के हाथ में अलग होते हैं Mr. A ये बात कह रहा है यार मुझे ना planning करनी है planning क्या करनी है मालो HEF की income निल है इनकी income बोज़ाद है तो Mr. A ने क्या किया अपने खुद की प्रोपरिटी को convert करने की कोशिच की हचेफ की प्रोपरिटी में क्यूं ताकि वहाँ से income आएगी हचेफ में जुड़ेगी हचेफ टेक्स पे नहीं करेगी 64-2 ये बात करेंगे अगर कोई member अपनी self acquired प्रोपरिटी करेगा हचेफ की प्रोपरिटी में तो वहां से आने वाली income उस member में ही club करेंगे हचेफ में क्लब नहीं करेंगे तो 64-2 ये बात करेंगे अगर किसी member ने अपने खुद की प्रोपरिटी कर्वाइट की हचेफ में तो वहां से आने वाली इंकम जो होगी वह member में ही सब्सक्राइब होगी हचेफ में clubbing नहीं होगी आप इबाद ध्यान रखना अधिस सेक्शन 64-2 चीकरी अच्छा एक आपका ना कोई लो नहीं है कोई section नहीं है एक Supreme Court की judgment है आप में एक बात आना Mr. A Mr. B A की wife, B की wife अच्छा अगर A अपनी wife को asset transfer करेगा clubbing कहा होगी 64-1-4 अगर B करेगा तो clubbing कहा होगी 64-1-4 इन्होंने planning की A ने क्या किया B की wife को कर दिया और B ने A की wife को transfer कर दिया क्रोस transfer सुप्रीम कोट यह बात कहते कि अगर किसी परसन ने क्रोस transfer भी किया होगा ना clubbing वहां पर भी होगी अगर मैंने for example अपनी भाई की wife को उसने मेरी wife को transfer की asset तो वहां से आने वाली income भी club होगी that is close transfer बढ़ ध्यानक ना clubbing cross है sorry transfer close है बड़ clubbing cross नहीं होगी जाए हो नहीं होगी ? B में कलब होगी इसकी income A में per a new margin transfer किसी और ने की है a ने बी n वै कि wife को बाट बी इनकम कमemb करोला होगी में और शह्रुकस के खरी तो transfer close है बड़ clubbing क्रूष नहीं है तो ऑगर exam में I Amazon question बना नहीं है वैस्से ती कॉष काँ précédemment नहीं है तो यह हमारा कॉन्सेप्ट है क्रोस डान्सफर का तुर्ढ़ इनच पूइस कोर से कर ब stance कंगे सो 163 विल को दॉपाम सीटीटि तो सिट्री में तो मैं येया मार इस बीन सिस्क्राइब के आन्द पर दिया है मेरी मेन बुक के अंदर दिया हुए बढ़ आपके स्कैनर में यहां पर गिवन नहीं है ठीक है अब यह हमारे देखो सारे सेक्षिन जो है वह हमारे कंपलीट हो चुके है अचा यहां पर अब जो आपके अब्जेक्टिव कोस्टेंस है ना एक बार मुझे बस एक कोशन करक है कि अगर कोई परसन अपने खुद की प्रोपरेटी एचेफ में करेगा तो एचेफ वहां से जितनी भी इंकम खबाएगी वह इंकम उसमें कलब होगी एचेफ में कलब नहीं होगी वह बत कहना चाहरे है कि कोश्चन नमबर सैवन को ध्यान से बढ़ना जी आंसर क्या निक कहां पर वो आर कर लो जो यह ए है न वो आर कर लो अधर इंकम उफ मिस्टर आर और मिस्स आर वो एक की देगा आर आएगा बी किस किस कांसर दी आ रहे है बाकी जल्दी करो इतना बड़ा कुश्चन था नहीं वैसे हनी क्या आ रहा है एक बार आंसर चेक कर लेना क्या दिया हुआ है एक बार कोश्चन नमबर 27 भी कर दो 27 तीन चर कोश्चन मस करके बता तो था कि समन में है कि आपको समन में आ रहा है 27 और 29 दोनों कर लेना 27 और 29 दोनों कर लेना अभी करने अभी एक्जाम के कोश्चन है एक्जाम में आ चुके है 27 में क्याएगा 29 भी देखो 28 तो मैंने पूछा ही नहीं नलायक अच्छा मैं आपको बार बार नलायक कहता हूं को बुरा तो नहीं लगता हूं वैसे मैं दिल से ही कहता हूं कि शायद आपको थोड़ा लगे कि हम नलायक है तो हमें पढ़ना है मेरे को ऐसा लगता है कि मैं बार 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 नलायक बोलूंगा आपको थोड़ा जीब लगेगा तो में भी आप पढ़ लो बढ़ आप तो मुजाक में ले रहते हों 29 B 29 का B C आंसर चेक कर ले ना जिनका B आया है B is correct answer ठीक है नहीं चलो जी एक बार पेस आना पेस नंबर 272 बार कोस्टन 70 लास्ट कोशन कर लो बस कोश्टन 70 कोश्टन 70 कोश्टन कोश्टन इस करेक्ट आंसर ठीक है नहीं चलो जी अब इतर रिखना द्यान से अब जो मैं अगला चप्टर स्टार्ट करवाने जा रहा हूं सेट औफ एन केरी फोरवड ओफ लोसीज एक बार आपा रहा हूं पेस नंबर आपका है क्या है 351 पेस नंबर 351 लो जी एकवा आपकी बुक में दिया हूँ है दिया हूँ है ना एक ग्राफ तो स्कैनर में है एक ग्राफ में यहांपर बनवा रहा हूं धोनों में से जो आपको उच्छा लगेगा आप अंग्जाम के लिए त्यार कर सकते नो ठीक हरी आओ एक ग्राफ मेरे साथ मनाओ यहाँ पर heading डालो heading डालो set of of losses and carry forward and set of of losses इस chapter का यह नाम है बुक में मैंने छोटा लिखा हुए actually में इस chapter का नाम है set of of losses and carry forward and set of losses इसको मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करूँगा इसका मतलब है कि जिस year में loss हुए उस year में treatment क्या होगा मतलब current year या financial year या previous year मतलब जिस year में आपको loss हुए उस year में treatment क्या होगा that is set of losses अगर वो loss पुरे खता होगा फिर तो ठीक है अगर कुछ loss बच गए तो क्या होगा अगले साल जाने के बाद फिर क्या treatment होगा वो अगला point आ रहे है ठीक है तो carry forward and set off यह आपका आ रहे है next year ठीक है अच्छा income tax में आपके पांच हैड होते हैं सोच के पताना क्या salary में लोस पोसीबल है यह यह नो और लोस ही पोसीबल नहीं है तो यह चैप्टर भी उसके उपर applicable नहीं होगा इस लोस का treatment नहीं होगा तो लिखो यहाँ पर ग्राफ आपको ऐसे बनाने हैं सबसे पहले आप लिखो यहाँ पर है है एड्स ओंकम दूसरा यहाँ पर आएगा set of कैसे करने है तीसरा यहाँ पर आएगा carry forward and set of यह कैसे करने है और फिर यहाँ पर आएगा year कितने साल तक carry forward कर सकते हो यह किस मनेंगे सबसे पहला लिखो यहाँ पर salary salary में लिखो note applicable note applicable note applicable क्योंकि अगर loss ही नहीं है तो भाईया loss set of कैसे होंगे अगले साल कैसे जाएंगे कितने साल तक होंगे वो कोशन आना ही नहीं चाहिए ठीक है री अगला लिखो जहाँ पर change आया आपके exam के लिए house property यहां लिख है same head no limit other head up to rupees 2 lakh यह change आ गया पहले यहां पर क्या लिखा होता था house property के लोज किसी भी head की किसी भी income से खतम होंगे चाहिए वो दो लाक ही क्यों नहीं हो बटब गोर्मेंट कह रही है सेम हैड में कोई limit नहीं है दूसरे हैड में दो लाक रबेकी लिए बड़ दो लाक तक होंगे उसके बाद नहीं होंगे इस कहना बता है क्या चाह रहा हूं अगर एक्जाम में कोश्चन आगया है सर house property के लोज है पास लाक बिजनस की इंकम छे लाक है क्या सारी लोज करता होगे यस या नो नो सिरफ दो लाक बस सिरफ दो लाक बाकी सारे अगले साल जाएंगे इन विज गोर्मेंट यह बात कहना चाहरी है कि पहले था एनी हैड एनी इंकम अब गोर्मेंट कह रहे है सेम हैड में नो लिमिट अधर हैड में दो लाक बिजिए उसके इलावा अगर करने है तो अगले साल करोगे यहां पर पोसिबल नहीं है अच्छा अगले साल फिर मैं पहले भी लोस था अब में पहले भी यह सेम लोग था अभी लो से में इसरफ फरक करें सरफ यहां पर अगला हमारा है capital gain capital gain में loss दो तरह क्यों होते है एक तो आपका आता है long term और एक आपका आता है short term long term loss खतम होते है long term capital gain से short term खतम होते है short term capital gain और long term capital gain इन दोनों से होते है अगर नहीं होंगे तो अगले साल जाएंगे अगले साल भी सिर्फ लोंग टरम गेंस से होंगे नहीं होंगे तो फिर आपके आठ साल तक ये दोनों के दोनों क्या हो जाएंगे carry forward यह नहीं आ लोग ट्रम लोग ट्रम से होंगे शॉर्ट रम किसी होंगे शॉर्ट रम लॉंग ट्रम दोनों से हो जाएंगे त्री के अब यहां पर आजाओ सबसे मेन हैड आपका है पीजी वीपी सबसे पहला इसमें केस है ओइंग and maintenance of race horses ठीक है ठी? अगला लिखो यहां पर अगला फिर यहां पर आ रहा है speculative laws speculative laws ठीक है ठीक है ठी? उसके बाद फिर आगे लिखो तीसरा यहां पर है business referred under section 35 AD अगर यहां से आपको laws आ रहा है यह कौन सी होते हैं? हम उस chapter में discuss करेंगे पीजीबी के इंदर उसके बाद फिर आपका आ रहा है other business other business का मतलब क्या है? non speculative लो जी आपके यह चार यहां पर आते हैं अब कौन सा लोस किससे खतव होगा वो लिखो अच्छा मुने पता ना गोड़े वाले बिजनस में यह यह बिजनस क्या गोर्मेंट इंकरेज करेगी डिसकरेज करेगी डिसकरेज क्योंकि स्पेक्विलेशन एक तरह का अगर आपको का सर गोडूड़ों की रेस लगती है सबसे बड़ा खिलारी कौन था देश का सबसे बड़ा शराबी वीजे मल्या अब वो इंडिया से बाहर बाग चुके है तो गौर्मेंट करें कि उसका इस बिजनस था उसके बिजनस थे तो गौर्मेंट ने बोला उसके करके हैंक हैं सबस्क्राइब करो तो अगर यहां से लोगल करेंख सब सक्रш arrogant किसी भी एड क्शाया खत्म कर दो या सेम सो उर्स सेम सोर्स अगर यह इंकम होगी तो थे होगा ही कि एक बवर्मेंड निर्ग घृमालीघ्वा खत्म होगा सें सोर्स मैं सें मैं हैड करहा सेम सोर्स कह रहा हूं इस घोड़े वाले बिजनस का लोस घोड़े वाली बिजनस की इंकम से ही खतम करोगे और कहीं से खतम नहीं करोगे सर अगर मालों नहीं हो रहा तो अगले साल दाएगा अगले साल भी सेम होगा कितने साल चार साल बस चार साल आठ साल यहां पर लिमिट नहीं है क्योंकि हमें discourage करना है तो गौर्मेंट ने वोला चार साल की लिमिट बस यहां पर है 8 साल की यहां पर कुई भी लिमिट नहीं है कि स्पेक्विलेशन यह क्या होता है शेर मार्किट शेर डैरिवेटी फ्यूचर ओप्शन यह सब क्याए तो गौर्मेंट इसके लोस भी खतम करो गया आप सेम सोर्स कितने साल वो ही सेम चार साल सेम सोर्स का मतलब क्या है सेम इंकम से ठीक है रही उसके बाद अगर आपका 35 AD के बिजनस से लोस आ रहा है तो ये लोस खतम होगा बिजनस स्पैसिफाइड अंडर सेक्शन 30 AD में जो बिजनस है न उनी बिजनस की इंकम सिखता होगा बस नहीं होगा तो अगले साल भी सेम फिर भी नहीं होगा अब ध्यानक ना इन्फिनिटी अनंतकाल जिंदिगी के साथ भी जिंदिगी के बाद भी वही बात कह रहे हैं ध्यानक नहीं मैंने इन्फिनिटी का साइन रख्या है कहीं आप घर अगर इसको एक्सेप्ट एक्सेप अिसलरीक न किसी भी हैड की किसी भी इंकम से कहता हो जाए जएक सैल को चोड़ कर सेल नि कि असलें होगा है सब अलगर नहीं हुआ तो अगली बार आएगा फिर अगली बार आएगा सेम logrा औंग same head लिख रहा हूं दियानकना, same source नहीं, same head, कितने साल? 8 साल, ठीक है री, अब आजाओ हमारा last head यहां पर है, other source, other source में 2 case बनाओ, एक तो आपके हां पर आ रहे हैं, casual loss, casual loss का मतलब कहा है, betting, gambling, lottery, अगर आपको इन से लोस आ रहा है तो गौर्मेंट ने का भईया नो टैप लिगेवल यह लोस कभी खत्म नहीं होंगे डेड लोस है कोई ट्रीटमेंट यह का अगर लोस हो गया तो आपके हैं हमारी नहीं है कोई ट्रीटमेंट नहीं है को इनका ट्रीटमेंट अगर इसके इल अगर कुछ बच गया तो अगले सालों यहां नहीं जाएगा आप यहां नखना अब यह तो लो लिखवा दिया इसकी प्रैक्टिस करते हैं कुश्चन से ताकि एक्जाम में अगर कुश्चन मने तो हमारा आंसर कैसे निकलेंगे अब देखना ध्यान से लो जीक लिखना स्टार्ट करों एक्जाम्पल फटाबट से लिख खोरी खटा दूँ एक्जाम्पल मन लिख खोरी फटाबट दो मिल लगाओ यह आपका है दो हजार सत्रा ठारा अठारा उननेस हाउस प्रोपरिटी वन से आपको लोस आ रहा है चार लाख हाउस प्रोपरिटी टू से प्रोफिट आ रहा है एक लाख बिजनस की इंकम है नोन स्पेक्विलिटी बिजनस इसकी इंकम आ रही है तीन लाख ठीकरी लोंग ट्रम कैपिटल लोस आ रहा है एक लाख शोट ट्रम कैपिटल गेन है एक लाख लो जी बताओ आपको कितना लोस अगले साल जाएगा कितनी इंकम इस साल है कि आपको यह बताना है जी निकालो फड़ावर से लोग आपके सामने ओपन बुक पेपर है आपका ओपन बुक पेपर है ग्राफ बना चुका हूँ देख देखकर बता दो आंसर क्या होगा वही बड़ी बात है बड़ी कि लोस कितना आएगा कि एक लाख अर्वेगा कौन सा कि एक लाख या दो लाख जो यह कह रहें एक लाख का प्लीज एंडिस करो एक लाख अच्छे से इसे काम नहीं चलेगा एक बार दुबारा सेरी जो यह कह रहे हैं एक लाख का लोस अच्छे से एक लाख चलो दो लाख जिन्होंने का एक लाख एक लाख वाले एक लाख कैसे चार लाख का लोस इससे खतम करूं एक लाख इससे खतम हो गया बैलेंस क्या रहा गया तीन लाख तीन लाख पुरे से खतम कर दूं फुरा खतम वरगन या दो लाख दोलाख खतम कर दिया बैलंस क्या रहा यह एक लाख यह version अब यह इंकम रह गए इडगए दो लाख सोड़ी लाख एक लाग इंकम रहा गई अचा लोंग टरम से खतम कर दूं इसे खतम कर दूं तो यह क्या होगा कैई फर तो लोज कितने ओगे दो लाख हो गए न फिर एक लाख कहां से आ रहे हैं है कि आदो कि मैंने पुझे हैं टोटल लोस कि कितने अगले साल जाएंगे डोलग आएंगे ना व्युक्त लॉबाइग का एक इसका भी आएगा एक लाख हो गया जू अचिछा इंकम कि निया बनेगी अब इंकम एक तो बच गई एक लाक ये और एक लॉबाइक यह टोटल इ अब गुवर्मेंट लिमिट कितनी लगा दी है दो लाग इन्वेस अब गुवर्मेंट यह बात करेगी हाउस अधर हैट से खता होगा पर दो लाग तक होगा उसके इलावा अगर करना है तो उगले साल जाएगा फिर वह आपका ठीक है इस कोशन में कोई दिक्कत तो नहीं है अब यहाँ पर लोस कितना जा रहा है एक लाग हाउस प्रोपरटी का एक लाग लोंग ट्रम और बैलेंस आपकी इंकम कितनी आ रही है दो लाग यह बाद ध्यान लखना लिख्यांपल लंबर टू अब एक्जामपल लंबर टू में ना मैं एक प्वाइं नहीं डालूंगा उसको तो ध्यान से बनना होगा वो प्वाइंट मैंने अभी लिखवाया नहीं है बढ़ आपका मैं माइंड चेक करना चाहरा हूं कि आप बिना लिखवाए क्या उस प्वाइंट को कैप्चर कर प प्रोफिट आपको आ रहा है दो लाख शोट ट्रम कैपिटल लोस आ रहा है तीन लाख लोंग ट्रम कैपिटल गेन आ रहा है दो लाख स्पेक्विलेशन बिजनस से लोस आ रहा है एक लाख रुबेका लोटरी की इंकम आपको दी हुई है तीन लाख बताओ जी अगले साल कितने लोस जाएंगे और इस साल कितनी इंकम आएगी हां जी 4 लाख क्या? लोस कौन कौन से कैसे कैसे आ रहे है हाउस प्रोवर्डी की कितने आ रहे है दो लाख शोट्रम एक लाख और स्पेक्विलेटिव बिजनस के यह आ रहे है इंकम इंकम लोटरी वाली तीन लाख यह आ रहे है हाउस प्रोवर्डी पूरा खतम हो रहे है यहां पर हाउस प्रोवर्डी आ रहे है जीरो शोट्रम एक लाख तीन लाख चलो मैं क्ला रहा हूं मैं क्ला रहा हूं इदर सुना द्यांसे यह लोट प्लीज बाच्चित नहीं हाउस प्रोड़े किसे खतम होता है पहलता ही होता हूं यहां पर मेरी इंकम दोलाक रुपर है अच्छा यह यह लोस किसे खतम होता है शोट्रम और लॉंग्ट्रम दोनों से अब यहां पर मेरी इंकम दोलाक रपे पे हैं अच्छा क्या यह लोस इससे खतम हो सकते हैं यह सिया नू क्या यह वाला इससे हो सकते हैं पहले क्या करूंगा पहले करूंगा शोट प्रम पहली बात तो यह है क्योंकि सर एक घर के एकट दो मैंबर हैं पहल एक घर वाले आपसे बात करेंगे बाहर क्यों भाग रहें आप कि इस घर के दो मैंबर हैं एक शोट ट्रम एक लोंग ट्रम का है इसको खतम करो अब यहां पर यह खतम हो गया यह बचगा एक लाग का अभी वह ऩाफ यह वह वह बचा हुआ अब यहाँ पर आओ स्पेक्वियुलेटिव यह होगा किस्से ओगा स्पेक्वियुलेटिव वह हमारे पास है नि अगले सल जायेगा यह कैन सुर्ट हो एक लाग का ये केर फोड हो गया अभी दो लाग हमारे बच्चे हुए अछट इसको एक बात मुझे दभना इसको मैं क्या खतम कर सकता हूं वैसे कितना दो लाग तक लोटरिंग हम कितनी है 3 लाँ क्षतम कर दो क्या खतम होगा नहीं होगा क्यों नी होगा कि आप सुनो ध्यान से वहां लिकाता है एनी हैड एनी इंकम एक्सेप मैंने केलिभाय हुआ है कुछ भी लोग बनाते रहूँ केलिक अपने सेम एड में सेम हेड में नो लीमिट अदर हेड में दो लाग क्या ये अदर हेड में आ रहे नहीं आ रहा Yes या No क्या ये इस से ख़ता हो सकता है निहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता है तो मैंने क्या लिखवाए है मापर मैंने क्या का है कैस्वल लोस का ट्रीटमेंट नहीं होगा मैंने क्या लिखवाए है कि कैस्वल लोस का ट्रीटमेंट नहीं है कैस्वल इंकम से दूसरे लोस तो खतम कर सकते हो क्यों नहीं कर सकते कैस दूस को treatment नहीं है एक बात मुझे बताना पहले तो बताओ इसका मतलब क्या है अगर लोस होगा तो treatment नहीं होगा क्या इसका मतलब ये है इसकी income से दूसरी लोस भी खतम नहीं होगे क्या इसका मतलब ये है वो ये बात कर रहे है कैसल उसका treatment नहीं है बड़ अगर casual income है तो यहां पर cover नहीं है अब सुन द्यान से एक बात में बताना सर सोच के बताओ अगर वैसे normal बात करो normal बात करो क्या ये income अधर सोच की income है या नहीं है येस या नो एक बार casual छोड़ दो क्या अधर सोच की इंकम है या नहीं है अच्छा अगर अधर सोच की income है क्या ये दो लाग इसकी तरफ आ सकते नहीं आ सकता आ सकते बट गॉर्मेंट कह रही है कि अगर आप इससे खतम कर दोगे ना दिक्कत के फिर आप लोटरी को इंकरेज कर रहे हो कि थोड़े माइन लगाना सोच की क्योंकि सब्सक्राइब अगर मैं दो लाखर भी से खतम करूंगा फिर तो गोर्मेंट क्या कह रही है कि लोटरी की इंकम कमाओ उस इंकम को सैट आफ करो कोई दिक्कत ही नहीं है मैं तो इंकरेज करें लोटरी को और गोर्मेंट का मेन मोटीव लोटरी को इंकरेज करें डिसकरेज करने है अब सुना गोर्मेंट क्या कहती है कि अगर आपको कैस्वल लोस होंगे उस लोस का भी ट्रीटमेंट नहीं है अगर कैस्वल इंकम होगी ना उस इंकम से भी को लोस खतम होगा है जब अक्रा को मेरे बास समण में आरही हो तो को इना क्या चाहती है चैजवर इंकम इस फुली टेक से बल और तो अगर कर稍वर लो से थह डेड़ लोस है वह पूरी की पूरी टेक्सिवल होगी यह दो लाखर पर किलाएंगे अगले साल तो ये वाला अंसर ये जो इसका अंसर था सही था ये अपनी अंसर सही है तो अमना वहाँ बना एक note दिख लिएओ, अब यहाँ इक note लिख ऑ नीचे, जो अपने graph बनाया है, वहाँ एक note लिख ऑ Any loss या loss Cannot be set off Any loss लिख तो, any loss Any loss can not be set off Against Casual income कोई भी लोस casual income के against set off नहीं हो सकता यह बाद ध्यान अखना चाहिए वो कोई भी लोस हो ठीक है इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है एक्जाम्पल नबर थ्री दिक्को एक बार फटा फट से हम लास्ट एक्जाम्पल है बिल्कुल ध्यान से करना हूँ लो जी है एच्पी वन से लोस आरे आठ लाग है एच्पी टू से इंकम आगी तीन लाग है सेलरी की इंकम आरी है तीन लाग नोन स्पेक्विलेटिव बिजनस लोस है चार लाग शोट ट्रम कैपिटल लोस है तीन लाग लोन्ग ट्रम कैपिटल गेन है चार लाग ठीक है जी और माल लो हाउस प्रोपर्टी की इंकम आरे में बोल दिया आपर स्पेक्विलेटिव बिजनस की इंकम है माल लो एक लाग लोजे बताओ उजी एक बार क्या क्या ट्रिट्मेंट करोगे हमाँ कर दीक है क्वा कान हाँ जी छे लाग इंकम आ रही है लोग कौन कौन से आ रहे हैं हाउस प्रोपर्टी वन के तीन लाग और नोन स्पेक्विलेटिव के तीन लाग है चार लाग बाकी कि यह जा रहा है किसके नोन स्पेक्विलेटिक वे टू लाग इंकम टू लाग टो लिंकम आ रही है दो लाग है चार लाग है कितनी तीन लाग है वल्लैक कि दो लाग है वन टू तू त्री फूर हो गया है बताओ वड़ा बड़ सेरी चुले पहल तो यह बताओ यह किससे खत्म होगा तीन लाग किससे खत्म कर दू येस या नो बैलन्स क्या बचा कैसे खत्म होगा क्या सेलरी की इंकम से हाउस प्रपरेटी का लोस खत्म होगा नहीं होगा जो यह कह रहे है नहीं होगा प्लीज एंडिस करो नहीं होगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा नलायक बच्चे मेरी क्लास में बैठे है क्यों नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्यों नहीं होगा इधर देखो नालायको एक बात तरह ना इस नोट अपली के बल का मतलब के है कि सेलरी में लोस नहीं है यह इसलिए नोट अपली के बले ऑट सैलरी की इंकम से दूसरी लोस खत्म हो सकते हैं it means अगर मैंने कहा एन्य हैड एन्य इंकम तो एन्य इंकम में एन्य में सस्टे का है रहा है k wish salary बैंट सार्ट का में एमट इव्य ठीख थितुट करेंगे हब इनिज ओधे एक जाएगैं जाएगर फैने लौ सलोस काई बस्ट करते हैं सेलरी में कम है तो इंकम से दूसरों सी खतम कर सकते हो अब यहां पर एक बार आना है अब यह कितना आ चाॉज पार यह जा ह्कुत करो今日は कि इननी हेंज एकसेट इंग धे रिजिउ डिर सेटिंगी अच्छ यहां पर किया इससे हो सकते हैं लोगगरम से यहां के यहां नूध धैक तो य। चैनल में वाला इससे रिई ऑन लोगःशन सकते हैं की याशन ओ Państwo शिर्ट हो पहले वह खत्म कर दो कि यह चाहरे कि घट रहगाए एक लाग कि बच कि अऑ चांच एक लाग उस से यहां से अटा दो बच्छ क्यASH नहीं किद्ध और तो यह दो लाक यह दय बचेगा ओर आपको 3 लाक यह बचे आई इंकम मेरी मिरी हम से कुछ इस के कप अर्सेलीों बच्छेए बस एक लाख रुबो से कब यह ए क्ला किक ओंपर यह स्ट टो एक कला हापकी इंकम बचेगी और यह 2 लाख रुबे के लोस हैं और यह आपके 3 लाख रुबे की लोस हैं किस-किस का सभी अंसर था कि कम बच्चे हैं बस तो प्लीज चेक करो इस कुछन में कोई गलती नहीं कोई डाउट है प्लीज पूछ लो कि समझ में आ गया रही लोग कर दूंब का बक्का चीकरी देन आये तो प्लीज यहां पर यहां पर यहां पर दो चेंग आया है सिर्फ हाउस पोवेडी में दो लाख अर्बे की लीमीट आ गयी अब यह बजहां अगणा ठीक है तो यह हमारा चेप्टर्दा सैट ओं लोज एंड कैनि फोर फोवर फ्लोज का चीकरी तो यह हमारा चेप्टर हमारा यह बच्चा पूरी क्लास में calculator, बोत लें, यह क्यों गेरते रहते हैं, ऐसा करो ना, calculator का एक वो अपना गले में वो टांग लो एक वार, गिरेगा ही नहीं कभी, जैसे होते हैं, वो बड़ा बुज़र की चस्मा टांग लेते हैं, अब गिरता ही नहीं कभी, रैसे अपना छे करके calculator गले में डालकी घूमते रहो, जैसे वो पीके के मुवी केंदर था ना, उसके वाल अटकता है, स्यापा ही खतम, कहीं भी किसे ने गोई रास्ते में मिला, ला भाई तेरी इंकम बता, अपना टाइम भास भी हो गया, सबका टेक्स निकालता गया राम से, और अपना र चांसे हैं, चलो, अब यहां पर जो हमें स्टार्ट करने हैं, एक तो हमारा chapter बचा हुए है, छोटे chapter के अंदर deduction का, ठीकरी, उसके बाद फिर हमारे main 5 head बचे हुए है, ऐसा करते हैं, पहले deduction वाला chapter हम कर लेते हैं, ठीकरी, उसके बाद फिर हमारे इस book में 5 head रह जाएंगे चीकरी, तो deduction एक बार आना, page number 371 पर आओ, 234 पर कहा है, अच्छा मेरे पास main book है, 234 पर आओ जी, page number है 234, ठीकरी, अच्छा इस chapter में कुछ changes आये हैं, finance act 17 में, वो ध्यान है आपके exam के लिए important है, exam में question पक्का बनेगा वहाँ से, अब इस chapter को ना, main इसको पढ़ेंगे next class में, आज सिरफ मैं यहाँ पर एक diagram आपको बनवा रहा हूँ, उस diagram को बनाना कि आपके exam में अगर question मैं कह रहा हूँ, मुश्किल से मुश्किल कोई भी question बनेगा न, तो वो question को आपको solution कैसे करना है, उसका diagram आपको बनाने जा रहा हूँ, लिखो एक बार यहाँ पर, heading डाल देना, direction under chapter 6A, बातचीत बंद कर दो एक बार, heading डालो जी, direction under chapter 6A, अब अगर मैं direction की बात करता हूँ, तो chapter 6A में आपकी तीन heading आती है, एक तो आपकी heading आती है, heading A, एक आपकी आती है, heading B, एक आपकी आती है, heading C, heading A और heading B, यह आपकी है, 80C से लेकर 80U, और heading C जो है, यह है, section 80IA series, 80IA, IB, IC, I, D, I, E, यह बहुत लंबी चोड़ी series है, वो heading C के अंदर है, ठीक है रही, अब यहाँ पर लिखो जहान से, यहाँ दे हो गया, यहाँ पर लिखो, heading डालना, computation of tax liability, after giving the effect of deduction, अगर एक परसन का आपको tax निकालना है, deduction माइनस करने के बाद, तो कैसे tax liability निकलेगी, वो एक बार diagram बनाने जा रहा हूं, आपको, ठीक हैरी, सबसे पहले न, आप एक परसन की क्या निकालते हो, gross total income निकालते हो आप, यह निकालते हो, तो यहाँ पर आप लिखो, salary, उसके बाद, house property, pgbp, capital gain, other source, यह आपकी income आगई, इसमें add करते हो, clubbing of income, अगर कोई income अपने planning की है, divert की है, उसको add कर दोगे, फिर minus करोगे, loss, चिके नि, इसके बाद क्या निकल कराती है, इसके बाद आपकी निकल कराती है, gross total income, अच्छा आपने सुना होगा श्याद, gross total income से, total income कैसे निकलती है, अगर इसमें से मैं, deductions minus कर दूँगा, तो मैंनी क्या आएगी, total income, actual में वैसा नहीं होता, अब सुना ध्यान से, अब actual में होता क्या है, अब जब आपकी DJI निकल करा गई है ना, इस GTI को अब bifurcate करना पड़ेगा, कैसे bifurcate करेंगे, लिखो यहां पर, इस GTI के ना, mainly आपके यहां पर बनेंगे, पाच केस, सबसे पहदा case, इस GTI में आप यह चेख करो, कि कहीं आपका, long term capital gain तो नहीं है कहीं आपका short term capital gain under section 111 A तो नहीं है कहीं आपकी इसके अंदर casual income तो नहीं है कहीं आपका इसमें dividend 10 लाग से जादा वाला portion वो तो नहीं है और आपकी other income इन सब को छोड़ कर वो आपकी अलग हो जाएगी ठीक है अब अगर आपका long term capital gain होगा ना तो इस case में tax लगेगा at the rate 20% deduction माइनस नहीं होती chapter 6 A का benefit आपको हर income में से मिलता है इन तीन income को छोड़ कर अभी तह हमने क्या पढ़ा GTI minus rejection क्या निकल कर आगा total income वो actual मैंसा नहीं होता GTI के bifurcation होगे उसके बाद जो आपकी other income आएगी ना उस income में से minus करोगे ये वाले सारे की सारे income आपकी fully taxable होगी इन वीज़ आपने क्या long term gain निकाल दिए इस long term gain पर आपने क्या कर दिया हाँ पर लगा दे 20 परसेंट short term capital gain tax add the rate 15 परसेंट casual income tax add the rate 30 परसेंट अब ये जो आपकी dividend की income है और other source की income ये आपकी जो income निकल करा रही है इन दोनों income को आप यहाँ पर add कर दो बना टोटल कर दो ठीक है रही इसमें से minus करो deduction under chapter 6a अब ये आपकी निकल कर आएगी balance income इस balance income के ना फिट दो bifurcation होगे bifurcation कैसे dividend वाली अलग कर दो other वाली अलग कर दो dividend वाली पर tax लगाना है tax add बरे 10% और इस पर लगेगा आपका slab rate ऐसे निकलती है tax liability तो अभी तक हमने क्या पढ़ा था GTI minus deduction total income actual मैसा नहीं होता GTI के सारे bifurcation होगे फिर tax लगेगा फिर deduction वाला area तो सिर्फ वहाँ पर आता है आज आप सुना द्यान से यह tax आ गया, यह tax आ गया, यह tax आ गया, यह tax आ गया अब क्या करो इन सब को ऐसे कमाइन कर दो अब यह निकल कर आ गया आपका total tax यह total tax जो निकल कर आया है ना यह कैसे निकल कर आया after giving the effect of deduction एसे निकल कर आया, ठीक है रही? उसके बाद अब इसमें क्या करोगे? प्लस में तीन परसेंट सेस यह आ गया? और अगर यह tax आपका fraction में है ठीक है रही? तो क्या करोगे? राउंड ओफ in और अब फिर गर्वर्वन को पे कर दोगे बस? लोज, ये कहानी ऐसे चलती है, ठीक है रही, ठीक है, तो एक्चुल में ऐसे कहानी चलती है, एक बार दुबारा देख लो, सबसे पहले आप तनाच एड़ की इंकम एड़ करते हो, फिर क्लबिंग एड़ करोगे, लोस माइनस करोगे, फिर आपका यहाद जीटिय निकल कराए इन इंकल कराएगा उसको बाइफरकेट करोगे, यहां पर यहां पर कर लगए इन सबको जो भी आपकाasi, चैसिया करोगे, अगर फ्रेक्शन में हैं, तो आपका आटम करोगे, आप का टक्स लाइडड के लिल, इसको क्वना एकडिशनी जो आपका खुआन में, आपका स्ट यह उसको घर आगर आपको रिवाइस करना है बाकी कोई भी डाउट्स है आपको डाउट्स में यहां पर बैठा हूं जितने भी आपको डाउट्स आप यहां पर आकर पूछ सकते हो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है री चलो बाकी मुलाकात होगी मारी नेक्स्ट क्लास में सेम टाइम सेम जगां ठीकरी ओके री बाइबाइ टाटा थेंक्यू सो मच जैहीन थेंक्यू सो मच जैम आता दिए